नमस्कार दोस्तों, हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत हैं जिन्होंने भारत के विकास के, भारत के इतिहास के एक बड़े दौर को अपनी आँखों से देखा है, जिया है और महसूस किया है। हमारे साथ sardar lakhwant singh bagga साहब मौजूद हैं, जो आ, पाकिस्तान को बिलोंग करते थे। इनके पिता पाकिस्तान से भारत में आए थे। लाहौर के करीब आपका निवास हुआ करता था, लेकिन इनके फादर 1940 के करीब आ, हिंदुस्तान आ गए थे और पहले कपड़े का कारोबार, जब भारत का विभाजन नहीं हुआ था, पाकिस्तान का वो क्षेत्र जो भारत में, जो भारत का हिस्सा हुआ करता था पूरा पाकिस्तान, उस समय उस अविभाजित भारत में आप लाहौर से आपके फादर इधर उत्तर प्रदेश तक आते थे, लखनऊ और बाराबंकी में कपड़े का कारोबार था आपका। और भारत की स्वतंत्रता के बाद जो अलग-अलग इतिहास के, भारतीय आधुनिक इतिहास के जो बड़े घटनाक्रम हैं, उनको आपने अपनी आँखों से देखा है। और हम आपका स्वागत करते हैं the indian opinion में।
नमस्कार सर।
आ, सबसे पहले हम जानना चाहेंगे कि भारत, आधुनिक भारत में जो कुछ बड़ी चुनौतियाँ हैं, उनमें हमारे पड़ोसी देशों से जो हमारे विवाद हैं, पाकिस्तान से जो झगड़ा बना हुआ है कश्मीर को लेकर, बंटवारे के बाद की अगर हम बात करें, बंटवारे में जो विवाद हुए, बंटवारा हो गया, उसके बाद दोनों देशों को अलग-अलग अपने रास्ते पे चलना था, लेकिन कश्मीर का जो विवाद है उसको आप किस तरह से देखते हैं और उसमें किसकी लापरवाही या किसका गलत फैसला आप मानते हैं?
अब क्योंकि बंटवारे के तुरंत बाद पाकिस्तान ने कश्मीर पे हमला कर दिया। उस समय भारत कश्मीर के राजा थे हरि सिंह, और वो जब उन्होंने देखा कि हम पाकिस्तान से मुकाबला नहीं कर सकते तो उन्होंने भारत से मदद मांगी और भारत ने उनको कुछ शर्तों के साथ सहायता देना मंजूर किया। लेकिन तब तक पाकिस्तान को भारत की फ़ौजों ने पीछे ढकेला, वो आधे दूर तक पहुँचे थे तो उस समय यूएनओ से टेलीग्राम आया जो पंडित नेहरू ने रिसीव किया और सरदार पटेल उसको रिसीव नहीं करना चाहते थे। लेकिन पंडित नेहरू ने चूँकि अंतर्राष्ट्रीय स्तर के नेता थे वो, इसलिए उन्होंने अपनी छवि बनाने के लिए उस टेलीग्राम को रिसीव किया और वो जहाँ तहाँ फौजें दोनों तरफ की रुक गई और वही विवाद का कारण आज बना और आज भी कायम है वो।
अच्छा, आप मानते हैं कि उस समय एक बहुत गलत डिसीजन पंडित नेहरू ने लिया, एक बहुत गलत निर्णय लिया जिसकी, जिसका खामियाजा भारत आज तक भुगत रहा है और पता नहीं कब तक ये समस्या बनी रहेगी?
इस उस समय अगर सरदार पटेल गृह मंत्री चूँकि थे तो उनकी चली नहीं पूरी, वरना अगर ये उनकी चलती तो ये कश्मीर समस्या हल उसी समय निकल जाता। लेकिन वो पंडित नेहरू की वजह से वो हो नहीं पाया और वो समस्या भारत के लिए आज भी सिरदर्द है और आगे देखिए कब तक रहती है ये समस्या।
अच्छा, नेहरू जी ने उस समय भारतीय हितों के खिलाफ जाके, अगर कहा जाए उनके अपने देश के हितों के खिलाफ एक निर्णय लिया, क्या किसी दबाव में लिया या व्यक्तिगत वो विश्व में अपनी अपनी तारीफ पाना चाहते थे दुनिया के बड़े नेताओं से?
क्योंकि वो इतने बड़े नेता भारत में थे वो, और वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी उनको बहुत महत्व था उनका। वो अपनी छवि को चमकाने के लिए उन्होंने उस समय ये निर्णय लिया, और अगर सरदार पटेल की चलती तो कश्मीर समस्या का समाधान उसी समय हो जाता।
यानी पूरा कश्मीर, पूरा जो कश्मीर था वो भारतीय सेना के नियंत्रण में लगभग आ ही चुका था।
भारत की सेना का शौर्य के आगे पाकिस्तान कहीं टिक नहीं सकता था, लेकिन सिर्फ राजनीतिक कारणों से उसको मतलब दोनों की सेनाओं को रोक दिया गया। पाकिस्तान जहाँ पर था वहाँ रुक गया, भारत की सेना जहाँ तक कश्मीर को खाली करा पाई वहीं रुक गई। और वो समस्या आज भी बनी हुई है, वही पूरा कारण बना हुआ युद्ध का। और इनका भारत का संबंध जो है तो वो अगर पटेल की चलती तो शायद ये नौबत ना आती।
अच्छा, कश्मीर में बड़ी संख्या में हालांकि मुस्लिम आबादी ज़्यादा थी, लेकिन हिंदुओं और सिखों की भी अच्छी आबादी थी। और 48 के बाद जब कबायली हमला हुआ तो सबसे ज़्यादा वहाँ हिंदुओं और सिखों को निशाना बनाया गया। उसके बाद लगातार कश्मीर में जो दौर शुरू हो गया, आज स्थिति यह है कि कश्मीर में हिंदुओं और सिखों की संख्या बिल्कुल ना के बराबर है। अभी पिछले दिनों कई मामले आए कि सिख परिवारों की बेटियों को ज़बरदस्ती उठा ले गए, हिंदू परिवारों का भी वहाँ रहना मुश्किल है। तो ये जो एक कश्मीर में कट्टरवाद, जिहाद जो कश्मीर में बिल्कुल हावी हो गया और वहाँ के माइनॉरिटीज़, अल्पसंख्यक जो हिंदू और सिख थे, उनको जो मुश्किलें उठानी पड़ी, उसे आप किस तरह से देखते हैं, कौन जिम्मेदार रहा उसके लिए?
उस समय जब पाकिस्तान ने हमला किया, उसको मुंह की खानी पड़ी, थोड़ी पिछड़ना पड़ा, तो वो उसने और कोई दूसरा रास्ता अपना करके हिंदू और सिख, हिंदू सिख और मुसलमानों में मतभेद पैदा करके ये समस्या पैदा की और अपने आदमियों को भेज भेज के कश्मीर में कत्ले आम करवाया, जिससे वहाँ की हिंदू आबादी भाग भाग के जम्मू या जम्मू के बाहर दिल्ली तक पहुँच गई। और वो समस्या आज भी बनी हुई है। वहाँ के पंडित आज भी दिल्ली में शरणागत हैं, उनका भी कोई समाधान आज तक निकल नहीं पाया है।
अभी कुछ दिनों पहले जो सिख परिवारों पर एक मुसीबत आई थी वहाँ पर, और लोगों ने मीडिया में आके अपनी बात रखी, प्राइम मिनिस्टर और होम मिनिस्टर से भी गुजारिश की कि सिख परिवार जो चंद बचे हुए हैं, और एक बड़ा कांड हुआ था कुछ वर्ष पहले, आपने सुना होगा, छत्तीस सिंह पुरा कांड, जहाँ छत्तीस सिखों को एक साथ कत्ल कर दिया गया था। तो सिखों को क्यों निशाना लगातार वहाँ के टेररिस्ट बना रहे हैं?
क्योंकि पाकिस्तान समझता है कि हम पाकि सिखों के से डायरेक्ट लड़ नहीं सकते हैं, इसलिए सिखों को उसने टारगेट बनाया कि सिख भागेंगे तो साथ में दूसरी और लोग भी इनके पीछे पीछे भागेंगे तो हमारा कश्मीर पे फिर कब्जा हो जाएगा। और इसीलिए उसने ये सारा कुचक्र रचा है। और पाकिस्तान ने सिखों को हिंदुओं पे मतलब अत्याचार कर कर के आज ये हालत पहुंच गई कि लगभग लगभग पूरा कश्मीर हिंदू और सिखों से खाली हो चुका है।
अच्छा, जो वहाँ पर आपने बताया कि कन्वर्जन भी वहाँ, कन्वर्ट भी बहुत लोगों को कराया गया, तमाम वहाँ जो पहले हिंदू थे या पंडित थे या हिंदू समाज के विभिन्न जातियों के लोग या सरदार जो थे उनमें से भी बहुत से लोगों का कन्वर्जन हुआ, तो उन्हें मुस्लिम बनाया गया। तो समाज में क्यों इतनी गलतफहमी हुई? कश्मीर के जो मुसलमान हैं उन्होंने क्यों नहीं सपोर्ट किया अपने हिंदुओं और सिख भाइयों को?
पाकिस्तान की जो पॉलिसी थी कि एक ये कि हिंदू सिखों को पहले लड़वाया जाए, मुसलमानों को लड़वाया जाए, मुसलमानों ने जो साथ दिया तो उनका भी कत्लेआम किया गया। और पाकिस्तान के अंदर जो भी मतलब सिख परिवार थे या हिंदू परिवार थे उनको जबरिया मुस्लिम बनाया गया, बहु बेटियों के साथ अत्याचार किए गए। तो उसका नतीजा ये है कि आज वहाँ सिखों हिंदुओं की संख्या लगभग ना के बराबर बची है। और एक समय ऐसा भी आया था जब वहाँ गुरुद्वारों को भी क्षतिग्रस्त किया गया।
अच्छा, आप क्या देखते हैं, आप क्या देख पा रहे हैं कि जिस तरह से bjp government ने, नरेंद्र मोदी प्राइम मिनिस्टर हमारे हैं, उन्होंने एक फैसला लिया कि साहब 370 वहाँ से हटा दिया है और एक कानूनी अधिकार दे दिया है कि शेष भारत के जो कश्मीर के अतिरिक्त प्रदेशों के भी जो लोग हैं वो कश्मीर में रह सकते हैं। पहले ये प्रतिबंध था कि अन्य प्रदेशों के लोग कश्मीर में नहीं रह सकते, व्यापार नहीं कर सकते। तो इससे क्या लाभ मिलेगा आपको दिख पा रहा है? क्या भविष्य बेहतर होगा कश्मीर का? वहाँ हिंदू मुसलमान सब लोग मिलजुल कर, सिख सब अपने अधिकारों के साथ सुरक्षित रह पाएंगे?
अभी तक तो जो हालात हैं, 370 हटने के बाद एक भी पंडित परिवार वापस नहीं गया है कश्मीर, और ना ही किसी ने वहाँ कोई प्रॉपर्टी खरीदी है। और जबकि ये कहा गया था कि पंडितों को वहाँ फिर से बसाया जाएगा, लेकिन आज भी पंडित लोग दिल्ली के अंदर या अलग अलग क्षेत्रों में शरणागत रह रहे हैं और उनको भी कोई लाभ मिला नहीं अभी इसका पूरा 370 हटने का।
आप मानते हैं वहाँ दहशत बनी हुई है या डर है उन्हें कि वो मार दिए जाएंगे? बीच में भी कुछ वहाँ हिंदुओं की हत्याएं हुई।
ये तो स्वाभाविक है, जब से ये 370 हटने के बाद भी आतंकवादी घटनाएं ना रुकी हैं और ना कम हुई, कम ज़रूर थोड़ी बहुत हुई हैं, लेकिन पूर्ण रूपेण अभी ख़त्म नहीं हुई हैं। और इसके लिए सरकार अगर कोई सख्त कदम उठावे तभी ये पॉसिबल है कि ये मतलब हो पावेगा, ये कश्मीर पंडित वापस जा सकते हैं या भारत के अन्य प्रांतों के लोग वहाँ रह सकते हैं, ये अभी तो संभव नहीं लग रहा।
तो आज जो कश्मीर एक बहुत बड़ी चुनौती भारत के लिए बन गया है, एक समस्या बन गया है, शरीर में एक बहुत बड़ा घाव बन गया है जो लंबे समय से बना हुआ है भारत राष्ट्र के लिए, निष्पक्ष भाव से कहें अगर बिना किसी राजनीतिक कारण के, तो किस नेता और किस पार्टी की गलत नीतियों को आप इसके लिए जिम्मेदार कहेंगे? क्योंकि बहुत उम्र हो गई है आपकी और आपने सभी दलों की सरकारों को, सबके शासन को देखा है।
देखिए, सबसे पहली गलती तो पंडित नेहरू से हुई। उन्होंने इसको रोकने में मतलब अगर उस समय ये हो जाता कि कश्मीर के पूरा अपना हो जाता तो आज ये समस्या ही न रहती। लेकिन इसके बाद भी जो भी सरकारें आई, किसी ने कोई बहुत बड़ी इस पर कोई बहुत बड़ी कार्रवाई करने की क्षमता किसी सरकार ने अपनी दिखाई नहीं।
अच्छा, एक बॉर्डर हमारा चाइना की तरफ है, जो हमारा नॉर्थ ईस्ट बॉर्डर है और हमारा उत्तराखंड से ही, बल्कि पाकिस्तान के निकट से ही हमारा शुरू हो जाता है हिमालय की घाटियों से होते हुए। चीन सीमा भी हमारी संवेदनशील बनी हुई है और चीन से भी हम युद्ध भी लड़ चुके हैं, झड़प भी हो रही है। पहले चीन और भारत की सीमाएं मिलती नहीं थी, बीच में तिब्बत नाम का एक देश हुआ करता था। और ये भी कहा जाता है कि तत्कालीन प्रधानमंत्री नेहरू की नीतियों की वजह से तिब्बत पे चीन का कब्जा हो गया और चीन ने पहले तिब्बत को कब्जा कर लिया और अब तिब्बत को कब्जा करने के बाद उसका मनोबल बढ़ा तो वो भारत के हिस्सों को भी कब्जा कर रहा है। क्या सच्चाई है इसमें?
एक समय था जब पंडित नेहरू और चाउ एन लाई की बहुत गहरी दोस्ती मित्रता होती थी और भारत में नारे लगते थे, हिंदी चीनी भाई भाई, हिंदी चीनी भाई भाई, यही नारे चीन में लगते थे, यही भारत में। लेकिन चीन ने ऐसा पीठ में छुरा भोंका कि पंडित नेहरू उस समय टूट गए और वो उनका टूटना और देश की काफ़ी भूभाग हमारा चला गया चीन के कब्जे में, जो आज भी हम ले नहीं पाए। उसके बाद भी न लेना तो अलग बात, और चीन ने कब्जा कर लिया हमारे भूभाग पे, जिसको कोई सरकार मानने को तैयार ही नहीं है।
तिब्बत पर जो कब्जा हुआ चीन का, उससे भारत को कितना नुकसान हुआ?
चीन के हौसले बुलंद हो गए। चीन से दलाई लामा भाग के आए, तिब्बती शरणार्थी भाग के भारत आए, उनको आज भी हम भारत में शरण दिए हुए हैं, लेकिन उनकी कोई भी सरकार मदद नहीं कर पाई। वो आज भी शरणार्थियों वाला जीवन व्यतीत कर रहे हैं और किसी भी सरकार ने तिब्बतियों के लिए कोई खास किया नहीं। और तिब्बत के जो लोग थे आज भी शरणार्थी बने हुए हैं। और चीन ने न केवल तिब्बत को कब्जा कर लिया बल्कि अरुणाचल प्रदेश पर, पर उसकी निगाहें गड़ी हुई हैं और लद्दाख के एरिया में भी उसकी निगाहें गड़ी हुई हैं। वो ज़बरदस्ती भूभाग पर कब्जा करना चाहता है, लेकिन कोई सरकार इसके पक्ष में कोई भाषण या कोई ऐसा दबाव बना नहीं पाई अभी तक।
अच्छा, आप अगर ईमानदारी से इस विषय पर अगर हम ध्यान केंद्रित करें और एक आकलन करें तो पूर्व की सरकारों में, कांग्रेस गवर्नमेंट में और वर्तमान की नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट में किसका परफॉर्मेंस आप बेहतर मानते हैं देश के हित में, देश की मजबूती के लिए?
देश के हित में तो देखिए कुछ काम मोदी जी ने बहुत अच्छे किए, लेकिन जिस हिसाब से मोदी जी का वो था कि हम ये कर देंगे, छत्तीस इंच का छप्पन इंच का सीना हमारा है और हम ये, लेकिन आज जिस हिसाब से चाइना ने भारत की तरफ बढ़ा है तो उसको रोकने में भारत असमर्थ नज़र आता है और ये नहीं होना चाहिए। भारत की सेनाएं बहुत समर्थ हैं और वो किसी भी देश से संघर्ष करने में और विजय करने में आज भी सक्षम हैं। और हमने पाकिस्तान को सबक सिखाया, और एक बार भारत बंगला बांग्लादेश का, पाकिस्तान और बांग्लादेश को दो टुकड़े किए, लेकिन हमारी सेनाएँ आज भी बहुत सक्षम हैं और सब कुछ कर सकती हैं, किसी भी देश, बड़े से बड़े देश का मुकाबला कर सकती हैं, लेकिन हमारे देश में थोड़ी सी इच्छा शक्ति की कमी है।
नेताओं की गलती।
नेताओं ने मतलब जो कदम उठाने चाहिए थे और सेना को वो छूट नहीं दी जो लाल बहादुर शास्त्री ने दी थी।
अच्छा, जब इकहत्तर में युद्ध हुआ और बांग्लादेश का निर्माण हुआ और भारत ने दुनिया में सबसे बड़ी जीत थी, लगभग तिरानवे हज़ार पाकिस्तानी फ़ौजियों को भारत की फ़ौज ने बंदी बना लिया। लेकिन कहा जाता है कि भारत की फ़ौज की वो जो जीत थी, वो जो विजय थी, उसे समझौते की टेबल पे, शिमला समझौते में इंदिरा गांधी ने उसको गंवा दिया और सारे फौजी भी वापस चले गए। जीता हुआ जो पाकिस्तान के एरिया पे हमने कब्ज़ा किया था वो भी वापस कर दिया और उनसे हमने उसके बदले अपना कश्मीर का आधा हिस्सा भी हम वापस नहीं ले पाए। अपने जो हमारे तमाम अधिकारी फ़ौज के और तमाम सैनिक पाकिस्तान में बंदी थे उन्हें भी वापस नहीं ले पाए। ये कहा जाता है। आपकी दृष्टि में क्या सत्य है?
इकहत्तर की में जब इंदिरा गांधी ने पाकिस्तान के दो टुकड़े किए और नब्बे हज़ार तिरानबे हज़ार फौजियों ने आत्मसमर्पण किया, ये विश्व की एक अनोखी घटना थी। लेकिन भारत को जिस हिसाब से उसने भारत ने रखा, नब्बे हज़ार तिरानबे हज़ार फौजियों को भारत अपने यहाँ शरण दी, दो साल खिलाया पिलाया, फिर शिमला समझौते में टेबल पर बैठ के और कुछ गलतियों की वजह से वो हमारा जो समझौता होना चाहिए था उस हिसाब से नहीं हो पाया, भारत के पक्ष में नहीं हो पाया, वो अधिक समझौता पाकिस्तान के पक्ष में गया।
इसके लिए किसकी विफलता आप मानते हैं?
अब तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने ही समझौता किया था और उधर से भुट्टो थे, शिमला में समझौता हुआ। अब किन कारणों से ये मतलब उसका फ़ायदा नहीं ले पाए, हो सकता है कोई राजनीतिक कारण रहे हों, लेकिन भारत को तो नुकसान उठाना ही पड़ा। और जो हमारे फ़ौजी मरे या भारत के जो फ़ौजी शहीद हुए, तो उनकी अगर हम चाहते तो उस समय कश्मीर वापस ले सकते थे पाकिस्तान से, और नब्बे हज़ार फ़ौजियों को छोड़ने से बचा सकते थे, और उसकी एवज में हम अपना कश्मीर वापस ले सकते थे।